नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Xiaomi fourteen five G versus iQOO Neo nine Pro five G का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Xiaomi fourteen five G में छह दशमलव शून्य दो इंच जबकि Neo nine Pro five G में छह दशमलव चार चार इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो Xiaomi fourteen five G में दो दशमलव आठ एक इंच जबकि Neo nine Pro five G में दो दशमलव नौ आठ इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो Xiaomi fourteen five G में शून्य दशमलव तीन दो इंच जबकि Neo nine Pro five G में शून्य दशमलव तीन एक इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Xiaomi fourteen five G में एक सौ तिरानवे ग्राम्स जबकि Neo nine Pro five G में एक सौ नब्बे ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Xiaomi fourteen five G में L T P O AMOLED जबकि Neo nine Pro five G में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही ट्वेंटी रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो Xiaomi fourteen five G में छह पॉइंट तीन छह इंचेस जबकि Neo nine Pro five G में छह पॉइंट सात एक इंचेस मिलती है। Display resolution Xiaomi fourteen five G में बारह सौ एक्स दो छह सात शून्य पी एक्स एफ एच डी जोड़ और Neo nine Pro five G में बारह सौ साठ एक्स दो आठ शून्य शून्य पी एक्स एफ एच डी जोड़ मिलता है। Screen to body ratio Xiaomi fourteen five G में नवासी दशमलव तीन नौ प्रतिशत जबकि Neo nine Pro five G में नवासी दशमलव छह आठ प्रतिशत मिलता है। बात करें पी पी आई डेंसिटी की तो Xiaomi fourteen five G में चार सौ साठ पिक्सेल प्रति इंच जबकि Neo nine Pro five G में चार सौ तिरपन पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि मोबाइल फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Xiaomi fourteen five G में तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में टेलीफोटो कैमरा देखने को मिलता है। और Neo nine Pro five G की बात करें तो इसमें दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा देखने को मिलता है।
बात करें वीडियो कैमरा की तो Xiaomi fourteen five G में उन्नीस डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और Neo nine Pro five G की बात करें तो उसमें नौ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो Xiaomi fourteen five G में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें कि चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं और Neo nine Pro five G में भी सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें तीन डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले C P U जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। G P U की बात करें तो Xiaomi fourteen five G में Adreno seven hundred fifty जबकि Neo nine Pro five G में Adreno seven hundred forty मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Xiaomi fourteen five G में Qualcomm Snapdragon eight Gen three और Neo nine Pro five G में Qualcomm Snapdragon eight Gen two मिलता है। बात करें रैम की तो Xiaomi fourteen five G में बारह गीगाबाइट की रैम मिलती है जबकि Neo nine Pro five G में तीन वेरिएंट देखने को मिलता है जिसमें आठ गीगाबाइट, आठ गीगाबाइट, बारह गीगाबाइट रैम मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो Xiaomi fourteen five G में पाँच सौ बारह गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है जबकि Neo nine Pro five G में तीन वेरिएंट देखने को मिलता है जिसमें एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट, दो सौ छप्पन गीगाबाइट, दो सौ छप्पन गीगाबाइट स्टोरेज मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में नहीं है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में एंड्रॉयड we fourteen देखने को मिलती है। बैटरी Xiaomi fourteen five G में चार हज़ार छह सौ दस एम ए एच जबकि Neo nine Pro five G में पाँच हज़ार एक सौ साठ एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो Xiaomi fourteen five G में तीन कलर्स जबकि Neo nine Pro five G में दो कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Xiaomi fourteen five G में एक ही वेरिएंट देखने को मिलता है जो कि बारह गीगाबाइट रैम पाँच सौ बारह गीगाबाइट स्टोरेज के साथ पैंतालीस हज़ार आठ सौ नब्बे रुपीस में मिल जाता है। वहीं अगर बात करें Neo nine Pro five G की तो उसमें तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं जो कि आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ पैंतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, आठ गीगाबाइट रैम दो सौ छप्पन गीगाबाइट स्टोरेज के साथ छत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, बारह गीगाबाइट रैम दो सौ छप्पन गीगाबाइट स्टोरेज के साथ अड़तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Xiaomi fourteen five G में आठ फ़ायदे और तीन नुकसान देखने को मिलता है। जबकि बात करें iQOO Neo nine Pro five G की तो उसमें आठ फ़ायदे और सात नुकसान देखने को मिलता है।
फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Xiaomi fourteen five G आगे है। मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में Xiaomi fourteen five G आगे है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।